स्वागत है दोस्तों BONY DAGAR की एक और नई फ्रेश वीडियो में। आज फिर से आपके सामने है दोस्तों grand vitara. भाई कई लोग पूछेंगे कि यार डेली डेली grand vitara की वीडियो क्यों डाल रहा है, तो भाई सारी चीज़ देखो डिमांड के ऊपर होती है। अब इसकी डिमांड काफ़ी है मार्केट में ना, तो लोगों के कंसर्न भी बहुत है। और अभी ये मेरे पास बहुत जल्दी आ चुकी है, मतलब बहुत जल्दी भी नहीं बट ठीक ठाक समय पे मेरे को ये मिल गई थी। और अभी भी बहुत सारे लोग इसकी डिलीवरी के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, तो लोगों के मन में बहुत सारे डाउट है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस गाड़ी के थ्रू जो मेरे पास आ चुकी है इसके थ्रू मैं लोगों के सारे डाउट्स क्लियर करूँ, ताकि उन्हें डिसीज़न लेने में आसानी हो जाए कि जो चीज़ उन्होंने बुक की हुई है वो एक्चुअल में उनके लिए सही भी है कि नहीं। तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ कि पहले ना grand vitara को तरीके से कवर कर देता हूँ, इसकी सारी चीज़ें बता देता हूँ, फिर और भी काफ़ी कंटेंट है वो भी रेगुलर मैं डालूंगा ही। तो अगर आप पहली बार grand vitara को देख करके आए हो और इससे रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और भी मैं बाकी गाड़ियों की और बाइक्स की वीडियो वगैरह डालता रहता हूँ, रिव्यू वगैरह देता रहता हूँ, माइलेज टेस्ट वगैरह सारी चीज़ें हम करते हैं। तो वो सब चाहिए तो उसका ना चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा उसके लिए आपको। मैं आपके लिए ऐसे ही कंटेंट लाता रहूँगा। और अब जो है आज की वीडियो स्पेशली होने वाली है, बहुत से लोग पूछते हैं भाई आपकी grand vitara जो है 25, 26, 27 का माइलेज कैसे दे रही है बीइंग अ smart hybrid. तो भाई उसके ना काफ़ी सारे रीजंस है, उस मैं कुछ चीज़ें फॉलो करता हूँ, वो आपको भी फॉलो करनी पड़ेगी। तो आप भी कुछ मेरे से सिमिलर माइलेज या मेरे से ज़्यादा या कम थोड़ा बहुत निकाल पाओगे। तो वो चीज़ें आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूँगा। पहले एक 360 दिखा देता हूँ गाड़ी लगती कैसी है। यार गाड़ी ना लुक्स के मामले में बिल्कुल किलर लगती है, गाड़ी का कोई कंपटीशन नहीं है लुक्स के मामले में, क्योंकि अभी नया नया डिज़ाइन है, बिल्कुल फ्रेश डिज़ाइन है। तो इसलिए गाड़ी अभी रोड पे चलती है तो अटेंशन ग्रैब भी खूब करती है लोगों की। लोग देखते हैं कौन सी गाड़ी है। काफ़ी लोग अभी भी मेरे से पूछते हैं सर ये कौन सी गाड़ी है, कौन सी गाड़ी आ गई है। तो वही चीज़ है एक। तो मैं आज बताऊंगा इसमें क्या कुछ मैंने फॉलो किया है इतनी अच्छी माइलेज अचीव करने के लिए। जो मैं बता दूं आपको, हाईवेज पे मेरे को 24 से 25 का माइलेज दे देती है ईजिली। और जो सिटीज़ में मिक्स्ड कंडीशन है जिसमें थोड़ा हाईवे थोड़ा सिटी, उसमें मेरे को 20 से 21 का दे देती है। और बिल्कुल ही जो सिटी है प्योर सिटी में अट्ठारह, सत्रह, अठारह का माइलेज मेरे को दे देती है। तो आज उसके बारे में बताऊंगा ये सब कैसे पॉसिबल हो पाया है और आप कैसे इसे पॉसिबल कर सकते हो। तो वीडियो में बने रहिएगा। चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं अभी आपको बता दूं कि अब तक मैंने मैक्सिमम इससे माइलेज कितनी अचीव की है वो आपको प्रूफ के साथ मैं दिखा देता हूं। तो अभी जो आप ये स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कुछ इतनी माइलेज मैंने आज तक इसमें मैक्सिमम जो है अटेन कर पाया हूं मैं। और ये जो माइलेज है वो विदाउट एसी है। एसी जो है वो थोड़ा 1-2 किलोमीटर को डाउन कर देगा माइलेज को। और सिटी में बिल्कुल ट्रैफिक टू ट्रैफिक चला रहे हो तो उसमें 2 से 2.5 किलोमीटर भी डाउन कर देता है एसी, क्योंकि पावर कंजप्शन, फ्यूल कंजप्शन वगैरह सब बढ़ जाता है ना, तो उस वजह से एवरेज में फ़र्क आ जाता है। तो ये मेरी बेस्ट माइलेज थी 27.5 के आसपास जो आज तक मैंने अपनी बेस्ट इस गाड़ी से निकाली है। अब चलो कंटिन्यू करते हैं। अब मैं गाड़ी के अंदर ही बैठ के बताता हूँ आपको कि क्या कुछ सीन है इसका, कैसे मैं इसे निकाल पा रहा हूँ। तो अभी देखो इंटीरियर कुछ इस तरीके का एकदम एकदम अप मार्केट और पॉर्श इंटीरियर लगता है, क्योंकि अभी फ्रेश है गाड़ी। गेट को मैं कर लेता हूँ बंद। तो इस तरीके का दोस्तों कुछ इंटीरियर है। और अभी मैं दिखा दूं, अभी मैं ना बहुत ट्रैफिक में आया हूँ दिल्ली में, बिल्कुल एकदम ट्रैफिक था भरा हुआ और उसके अंदर से मैं होके आया हूँ। तो अभी देखना आप कितनी माइलेज मेरे को अभी भी फिलहाल ये शो कर रहा है, जिसको कहते हैं बिल्कुल बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक, उसमें मैं चला करके गाड़ी को लेके आया था। अभी देखना ये लोड होगा, लोड होने में थोड़ा टाइम लेता है, जब तक आप इंटीरियर का एक ग्लांस ले लो किस तरीके का इंटीरियर लगता है। ये जेटा इसमें ऑलरेडी जो है ये इंफोटेनमेंट लगा हुआ आता है, जो कि मैं मानता हूँ कि आफ्टर मार्केट इसको कहीं से कहीं तक कंपेयर कर ही नहीं सकता। तो ये लोड हो गया हमारा। देखो इसमें अभी भी हमारे पास 21.1 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज शो कर रहा है। और जिस ट्रिप जिसमें कि हमने अभी ये भी नहीं कि अभी रिफ्यूल कराई है और थोड़ी सी चला के मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखो रिफ्यूल कराने के बाद मैं 732 किलोमीटर ऑलरेडी इसको चला चुका हूँ और अभी भी दो सौ उनासी के आसपास ही अभी भी रेंज बता रही है। और अभी भी देखो फ्यूल टैंक आधे से एक पॉइंट ही कम हुआ है, ये आधा है, इससे एक पॉइंट कम है बस। तो अभी भी इसमें मतलब बहुत फ्यूल बाकी है, तो आराम से मेरे को पता है तीन सौ साढ़े तीन सौ किलोमीटर से ऊपर ही ये कहीं ना कहीं चलेगी। तो ओवरऑल एवरेज जो है बीस से ऊपर की फिलहाल भी मेरे को दे रही है, जबकि मैं इस बार इस टैंक में इतना जाम के अंदर जो चलाऊं इस वजह से हाईवे पे भी चली है, बट आज जो है मैं बेसिकली इसमें जाम में चल के आया हूँ। तो इतनी माइलेज मेरे को अभी भी दे रही है। और इसके रीजन क्या है, देखो मैं देखो मैं ना आपको सीधी क्लियर कट बात बताता हूँ, ये गियर वेयर बदलना ये सब तो मेरे को भाई सेकेंडरी लगता है। अपना मेन बताऊँ ना, सबसे पहले मैंने ये चीज नोटिस की है, हालांकि ये प्रूव नहीं हो पाई ये चीज, बट ये मैंने एक नहीं दो नहीं, हमने मतलब हर दो तीन साल में हम कोई ना कोई नई व्हीकल लेते रहते हैं, तो उसमें हम इस चीज का ध्यान रखते हैं। जो अपना ब्रेक इन पीरियड होता है ना, उसको आप उस टाइम पे जैसा आप गाड़ी को सेट कर दोगे, उस टाइम पे अगर आपकी गाड़ी ने अच्छा माइलेज देना शुरू कर दिया तो लाइफ लॉन्ग आप उसी को उसको इसी उसी तरह चलाते रहना, आपकी माइलेज उसी तरह वो देता रहेगा। और अगर आपने शुरू में माइलेज बिगाड़ दी, गाड़ी को फुल खींचा, वो एक बार तेल खाने लग गई, तो फिर मैंने ऐसा देखा है कि वो तेल खाती ही है, ज़्यादा बढ़िया एवरेज वो दे नहीं पाएगी। आप उसको प्यार से चलाओगे तो भी नहीं दे पाएगी। अब इसके पीछे का देखो लॉजिक मैं री वो बताऊं, सच बताऊं मेरे को नहीं पता ऐसा क्यों होता है। ऐसा होना भी नहीं चाहिए आज के टाइम में, क्योंकि इतने रिफाइंड इंजन ऑलरेडी आते, कोई वेयर एंड टेयर भी नहीं होता है कि नई इंजन है उसमें कुछ कटाई होगी, बहुत माइनर सा हो गया, वो पार्ट्स ऑलरेडी सेटल्ड होके आते हैं, उसमें इतना कोई गुंजाइश बचती नहीं है। बट फिर भी ये चीज़ मैंने नोटिस करी है, हो सकता है बहुत बड़े बड़े कार एंथुजियास्ट है वो मेरी बात से नहीं वो करते हो, इत्तेफाक रखते हो, बट मेरे कहने पे आप एक ये चीज करके देखो कि जो आपकी गाड़ी नई आ गई ना, उसको 2000 आरपीएम पे लिमिट कर दो, 2000 आरपीएम से ऊपर मत लेके जाओ जब तक वो एटलीस्ट 10000 किलोमीटर ना चल जाए। और अगर आपकी रनिंग कम है तो सीधी शॉर्ट बात बताता हूँ, जिसकी कम रनिंग होती है ना उसमें माइलेज ऑलरेडी कम ही देती है गाड़ी, क्योंकि बार बार उसमें सेल्फ लगता है, बहुत थोड़े से समय के लिए वो चलती है, फिर जाके वो बंद हो जाती है, फिर अगले दिन उसमें फिर सेल्फ लगता है। मतलब एक जो टैंक टू टैंक होता है ना, उसमें उस टैंक में जैसे मैं लंबा चला रहा हूँ तो मेरे टैंक में लगेंगे फाइव सेल्फ। आप सिटी में चला रहे हो बहुत, जब पंद्रह बीस किलोमीटर की रनिंग है तो आप उस टैंक के दौरान मारोगे बीस सेल्फ। तो ये जो दस सेल्फ का गैप है ना, यही काफी सारा फ्यूल खा जाता है एक तो, ठीक है। और हमारा जो रनिंग है वो डेली का भाई 110 किलोमीटर से लेके 120 किलोमीटर का है, तो हमारे सेल्फ जो है बहुत कम लगते हैं उस मामले में। और कुछ जो ये है ना अपने ये, इसको बहुत से लोग मैंने देखा यहाँ से ऑफ करके रखते हैं, ऐसे यहाँ पे आपको दिखेगा ऑफ। भाई क्यों करके रखते हो ऑफ? ये काफी मदद करता है यार फ्यूल एफिशिएंसी बढ़ाने में। एक लोगों को ना भ्रम है कि बार बार गाड़ी बंद होगी शुरू होगी तो और ज्यादा फ्यूल खाएगी, भाई ऐसा नहीं होता। इसमें जो है ना ये बैटरी और ये हम बीच में मोटर दिखा रखी है ना, इसमें इंजन में एक मोटर हब लगा हुआ है, तो जैसी ही गाड़ी बैटरी पे जाती है बंद हो जाती है रेड लाइट पे, तो क्लच प्रेस करोगे दोबारा स्टार्ट होगी, उसमें फ्यूल नहीं कंज्यूम करेगी वो, क्योंकि उसको जो स्टार्ट कर रही है वो मोटर जो इसमें लगी है वो मोटर इंजन को स्टार्ट करती है, ना कि नॉर्मल हमारे जो स्पार्क प्लग से करंट वरंट बन के सेल्फ वगैरह नहीं लेती वो। Direct clutch press, sorry direct clutch press करोगे वो मोटर से जो है इंजन स्टार्ट हो जाएगा, उसमें आपका फ्यूल नहीं लगेगा। तो कुछ लोगों को ये मिथ था, ये मैंने क्लियर कर दिया। इससे भी आप बहुत माइलेज इंप्रूव कर सकते हो। देखो मैं आपको डेमो दिखाता हूँ, मैंने इसकी वजह से अभी तक कितना फ्यूल बचाया है। हाँ ये देखना, आइडल फ्यूल सेव मैंने किया है सोलह सौ पैंसठ, मतलब डेढ़ लीटर से भी ज्यादा मैंने फ्यूल सेव कर लिया सिर्फ सैतालीस सौ किलोमीटर चला के। तो ये हाँ बहुत छोटा है बट मैटर करता है भाई, हर चीज पे छोटी छोटी चीज पे ध्यान दोगे जब एक बड़ी चीज का आउटकम आएगा। तो एक इस चीज पे भी ध्यान रखो, इसको हमेशा ऑन रखो, इसको अच्छे से यूज करो और कोशिश करो बैटरी आप हमेशा तीन बार से ऊपर रखो या जैसे ही कम हो जाए इसको फुल चार्ज रखो, ताकि आपको कहीं आगे जो रेड लाइट आ रही है, जाम आ रहा है, वहां पे आप इसको यूज कर सको, इंजन कट ऑफ कर सको। इसको चार्ज कैसे करना है, जैसे ही आप थोड़ा फुल स्पीड पे आए फिफ्थ गियर पे, तो थोड़ा जहाँ पे फ्लाईओवर से उतरते हो वहां पे रेस छोड़ दो, तो ये मोशन से जो टायर घूमते हैं उससे एनर्जी बन के चार्ज होती है। तो इस तरीके से आपको इसको चार्ज रखना है। तो दूसरी चीज होगी ये, एक तो मैंने आपको ये बेसिकली बता रहा हूँ, ये आपको कोई नहीं बताता होगा। एक तो आपको जितने ज्यादा सेल्फ लगेंगे उतनी कम माइलेज ये देगी, ठीक है। एक जो है इसको आप हमेशा ऑन रखना, आप जितना लंबा ट्रिप मारोगे ना, जितने कम गाड़ी में सेल्फ लगेंगे उतनी बढ़िया माइलेज गाड़ी रिटर्न करेगी। बट कुछ चीजें हैं जो आप ध्यान में रख करके अ, मतलब माइलेज बढ़ा सकते हो अगर आपकी रनिंग कम भी है तो। अब वो मैं बता देता हूँ, वो हमारे बेसिक एटिकेट्स आ जाते हैं उसमें। देखो पहले गियर में मोस्टली लोग बदल देते हैं गियर दो हजार पे, जो कि एक अच्छी चीज है। दो हजार या उससे सौ दो सौ आरपीएम पहले भी आप गियर चेंज कर दो, वो अच्छा रहता है।
2000 आरपीएम से ऊपर आपको बिल्कुल नहीं लेके जानी है। और ये एक ऐसी गाड़ी है, इसमें ना ट्रैफिक में भी आप देखोगे तो फोर्थ गियर और फिफ्थ गियर में जो स्लो मूविंग ट्रैफिक है, जहाँ आपको 30-40 की स्पीड पे चलना पड़ता है ना, तो 30 की पे चल रहे हो, 40 की पे चल रहे हो तो फोर्थ गियर में चलेगी गाड़ी, और फिफ्थ 50 से ऊपर चल रहे हो तो गाड़ी फिफ्थ गियर में चलेगी, जिससे कि इसकी बहुत माइलेज इंप्रूव हो जाती है। और दिल्ली में ना मैंने अक्सर ऐसा देखा, या तो अब हमारा सुबह जाना होता है, दोपहर में आना होता है, जो पीक आवर्स होते हैं उसमें तो नहीं चल पाती गाड़ी इतनी, बट सुबह जब हम जाते हैं तो इतना ट्रैफिक होता है कि सिटी के अंदर ये कंटिन्यू 40 से 50 की रेंज में चलती है, जो कि इसकी बेस्ट माइलेज अटेन करने में मदद करती है। 50 की स्पीड पे चलाओगे इसके दूस-, अ, उसमें डेढ़ हजार आरपीएम के आसपास होते हैं इसके फिफ्थ गियर में, जो कि ऑप्टिमल एकदम बढ़िया माइलेज देने के लिए। तो आप सिटी में चलाते हो तो हमेशा ये कोशिश करो कि आपके आरपीएम जो है 2000 से नीचे नीचे हो, और जितना पॉसिबल हो उतने बड़े गियर में चलाओ। अब ऐसा नहीं है कि गियर की रिक्वायरमेंट है थर्ड की और आप जबरदस्ती उसको फिफ्थ में चला रहे हो, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। 1000 आरपीएम से ऊपर होना चाहिए और 2000 आरपीएम से नीचे होना चाहिए। ये एक प-, इस जो गैप दिख रहा है ना आपको 1 से 2 के बीच में, इस रेंज में आपकी गाड़ी होनी चाहिए और ये आपको फिर अच्छी माइलेज देने में जरूर मदद करेगा। और अगली एक चीज जो लोग है ना क्लच से रिलेटेड बताऊंगा, कुछ लोग ना बहुत झटके से क्लच प्रेस करते हैं तो वो आपकी गाड़ी पे बहुत गंदा इम्पैक्ट करता है, उस पे आप थोड़ा ध्यान जरूर देना, उसको बहुत स्मूथली ऐसे वी शेप में पैर रखा करो। कुछ लोग होते हैं ना ऐसे सीधा क्लच छोड़ते हैं, ऐसे नहीं, हमेशा वी वी शेप में ऐसे पैर रख के क्लच छोड़ना होता है, जिससे कि आपको थोड़ा बहुत जरूर उसमें भी आपको देखने को मिलेगा इम्प्रूवमेंट। तो एक चीज मैंने आपको ये बताई, इसको जरूर यूज करो। अगर आपकी शॉर्ट रनिंग है तो उसमें माइलेज थोड़ी कम देगी ही, आप थोड़ा जब लंबा टूर करने लगोगे तो उसमें माइलेज आपको ठीक ठाक मिलने लग जाएगी। और एक आपको मैंने बताया आरपीएम पे इसको चलाओ 2000 के अंडर और 1000 से ऊपर। और एक और चीज मैं मेन बता देता हूँ, जैसे आप, अ, पंजा दबाते हो और 80 की स्पीड जैसे आप चलाना चाहते हो, 80 की स्पीड आपने अटेन कर ली, ठीक है, तो उसके बाद जो है पंजे को एकदम ढीला सा पूरा ऊपर उठा लो पैर को और हल्का सा पंजा दबा लो, जिससे कि वो 80 पे वहीं पे कांस्टेंट हो जाएगा और जो है आपका फ्यूल कंजप्शन भी कम हो जाएगा। क्योंकि जो है जितना लाइट फुट से हम गाड़ी चलाएंगे उतना ही कम फ्यूल जाएगा गाड़ी के इंजन में। तो जैसे ही आप अपनी स्पीड अटेन कर लो, एक बार पैर उठाओ और दोबारा से हल्का सा पैर उस पे एक्सेलरेटर पे रख लो ताकि वो स्पीड पे वहां पे फिक्स हो जाए और लाइट फुट आपकी ड्राइविंग हो, उससे भी आपकी जो है काफी इंप्रूव हो जाएगी माइलेज। और एक चीज मैं बताऊं दोस्तों, जैसा कि ये मैनुअल है ना, मैनुअल में क्या है इसका 2000 आरपीएम पे फिफ्थ गियर में ये 72 पे चलती है। तो अगर आप प्रॉपर माइलेज के लिए गाड़ी चला रहे हो तो आपको 72 को क्रॉस नहीं करना है, और जो कि सिटी में काफी है 72, 72 से ऊपर आप चला भी नहीं सकते। जो दिल्ली गुड़गांव हमारा एक्सप्रेस वे है उसकी भी स्पीड लिमिट 70 है, तो हम स्पीड लिमिट के हिसाब से गाड़ी चलाते हैं तो 72 से ऊपर मैं इसको नहीं लेके जाता हूँ। हाँ जब कहीं मेरे को ज़्यादा खुला रोड मिल जाता है आ, तो मैं इसको 80 तक मैक्स ले जाता हूँ। 80 से ऊपर इस गाड़ी को मैं नहीं चलाता हूँ क्योंकि जिस गाड़ी जिस गाड़ी का जिस हिसाब का इंजन होता है जिस चीज़ के लिए वो बनी हुई होती है उसको उसी हिसाब से चलाना पड़ता है। तो एक ये चीज़ आप ध्यान रखना और अननेसेसरी पैडल को ज़्यादा मत प्रेस किया करो उससे जो है ये पिकअप के चक्कर में आपके बहुत भागेगी भागेगी। इसमें क्या होता है भागती नहीं है ये फ्यूल ज़रूर ज़्यादा पीती है। तो हमेशा ये गाड़ी परफॉर्मेंस के लिए नहीं बनी, जिसको परफॉर्मेंस चाहिए क्रेटा ले लो, अगेन वहाँ पे माइलेज नहीं मिलेगी। माइलेज चाहिए तो लाइट फुट ड्राइव आपको करनी ही करनी पड़ेगी। जितना ज़्यादा आप क्लच दबाओगे, जितना ज़्यादा आप यूज़ करोगे एक्सीलरेटर को, जितना ज़्यादा प्रेस करोगे एक्सीलरेटर को, उतनी माइलेज आपकी ड्रॉप होएगी। ये बात आप ध्यान में रख लेना। और जैसे एसी कुछ लोग चलाते, एसी चलाना ना आपको हमेशा एसी को ऑटो पे चलाओ और टेम्परेचर को रखो। मैं अभी जैसे इतनी गर्मी नहीं है तो मैं 25 पे चला रहा हूँ। ज़्यादा बस आपको फुल गर्मियों में भी 24 से नीचे नहीं जाना है। जैसे गाड़ी बहुत गर्म है, आप आए हो बहुत ज़्यादा गर्म है तो कुछ एक दो मिनट चार मिनट के लिए आप बिल्कुल उसे लो पे कर लो। जैसे यहाँ पे एसी चला देता हूँ मैं, हाँ इसको लो पे कर लो बिल्कुल। बट जैसे ही आपकी गाड़ी का टेम्परेचर Normal होता है, यहाँ पे दिख जाता है बाहर का टेम्परेचर है बट अंदर का नहीं दिखाती है। जैसे ही आपका हो तो आप इसको टेम्परेचर को जल्दी से बढ़ा दो। इस तरीके से आप 24 या 24.5 तक रखो, बस इतना ही अच्छा है। अगर आपको माइलेज अच्छी चाहिए तो आपको इसमें गर्मी भी नहीं लगेगी, ऐसा नहीं है आपको गर्मी लगेगी, गर्मी भी नहीं लगेगी, माइलेज भी अच्छी देगी, सारे फायदे हैं इसमें। तो ये सब चीजें मैं बता रहा हूँ, ये बिल्कुल बेसिक चीजें हैं, इनका आपको ध्यान रखना है तो आपकी माइलेज गाड़ी अच्छी देने लगेगी, ऐसी मैं आशा करता हूँ। और फिर भी आप कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हो या आप एक भाई ने जैसे मेरे कमेंट किया था, सब्सक्राइबर भाई हमने, उन्होंने बोला मेरी गाड़ी 800 आरपीएम के आसपास रहती है इनिशियल पे, तो मैं स्टार्ट करके दिखा देता हूँ भाई मेरी गाड़ी कितने पे रहती है, आप चेक कर लेना, उससे अंदाजा लगा लेना। ये देखो भाई मेरी 500 से ऊपर, मेरी भी 700 750 के आसपास रहती है। तो ये इसका Normal आरपीएम का रेंज है जो इसका इनिशियल पे है। मैं रेज दूंगा तो ये बढ़ेगा सीधा, ठीक है। तो इस चीज का आप ध्यान रखना, मेरी भी इसी रेंज के आसपास ही रहती है आइडलिंग पे। तो ये सब कुछ था मैंने जो फॉलो किया और इतना मैंने सब अचीव किया। और इन सब से ऊपर जो चीज मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई ना, नई गाड़ी लो, ब्रेक इन पीरियड अच्छे से करना, ज़्यादा रेव नहीं करना गाड़ी को, 2000 आरपीएम के अंडर अंडर चलाना, तो माइलेज आपको अच्छी मिलेगी ही मिलेगी। तो अब मैंने सारे कंसर्न आपको इस वीडियो में क्लियर कर दिए हैं। फिर भी कोई क्वेश्चन आपके रह गए हो तो आप कमेंट कर देना। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, बट ये टॉपिक आज मैं एकदम क्लियर कर देना चाहता था, इसलिए मैंने पूरा टाइम लेकर के वीडियो बनाई है और जल्दी से जल्दी इस वीडियो को मैं डालने की भी कोशिश करूंगा। आशा करता हूँ आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। फिर भी कोई क्वेश्चन है तो पिन कमेंट कर देना, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे, जब तक के लिए स्टे ट्यून्ड। वंदे मातरम, जय हिंद।